विधान सब्वा चुनावों के लिए BGP पूरी तरह से तयार है और BGP का नेत्रित्व और कारिकरता भी चुनावों के लिए बेसब्दी से इंतजार कर रहे हैं हमिर्पर के सरकेट हाउस में पूरे मक्यामंत्री प्रोफेसर प्रेम कमार धुमल ने पत्रकारवार्ता में कहा कि सभी चाहते हैं कि बीज़िपी में सिगर ही उमीद्बारों का नीने हो और इसका फैसला हाई कमान करेगी धुमल ने कहा कि पार्टी का एक मातर लक्ष जीत हासिल करना है और जीतने वाले उमीदबारों को ही पार्टी टिकट देगी पार्टी के सामने सबसे बड़ा लक्ष है जीत विजय किसकी संभाविता है अगर कोई महिला जी सकती है तो नाचुरली उसको टिकट देंगे पूरे मख्यामंत्री प्रफेसर प्रेम कुमार धुमल ने परदीस सरकार पर टीका हमला बोलते हुए एक कॉंग्रेस सरकार पर अरूप लगाए है धुमल ने कहा कि परदीस कॉंग्रेस सरकार में नया ट्रेंड शुडू हुआ है जिसमें आदे अधूरे उद्गाटन किये जा रहे हैं जिसके लिए संबंदित अधिकारी भी जिम्मिदार हैं किसी एक पुराणी वेदमा जो लाखों की होती है उसका उद्गाण में होता है और क्रोड़ों रुपए के नहे शिरामियास कर दिये जाते हैं और खबर मीडिया को इशूति की जाती है कि इस विदांस्वाक शेत्र में क्रोड़ों रुपए का धिकास कारिया लोकापित किये जो चोटा साथ गाटन और बात की बिना बज़र प्रॉप भाग जो ट्रेंड आ रहा है इसके बारे में अधिकारियों को भी चेताविन देन चाहूँगा कुछ अधूरी उद्राओं को गाटन करिक किया जा रहा है अधूरे भवंज पूरी तरह तैयार नहीं है जहां पर फरनीचर नहीं है जहां तो बिज्री पानी का कुनेक्शन नहीं है जो धिकारी बर्तमान शाष्कों को प्रसंद करने के लिए जो गाटन करवाएंगे सत्ता परिवर्तम के बाद उना धिकारियों को ही पूरे करने पढ़ेंगे हम कोई अतिरित बज़ट उसके लिए नहीं देंगे बीजीपी विधायकों पर लग रहे हैं मारपीट के अरोपों पर धुमल ने कहा कि इन मामलों की पूरी जानकारी नहीं है लेकिन फिर भी पुलिस की कारेपनाली सवालों की घेरे में है दुमल ने कहा कि फुजूल की सारी बाते हैं क्योंकि पिये मोदी का पुतला जलाना कहां अच्छी बात है तब तो पुलिस नहीं रोकती है मुझे इसकी पूरी जानकारी नहीं है पता करेंगे लेकिन पुलिस वाले भी कई बार अपनी सीमाई लांग कर एक ब्यक्ति विशेश का पुतला बचाने के लिए तो बहुत ही एग्रेसिव हो जाते हैं देश के पुतला जलता है तो तमाश मिन मनके देखते रहते हैं क्या पुतला मंत्री से उपर कोई ब्यक्ति इस देश में है जिसके पुतले को बचाने के बश्रकता है और अगर पुतला जलता है तो पुतला जलता है तो पुतला जलता है तो पुतला के नेताओं का क्यों न सब को अच्छा बैवार अपनाना चाहिए और सब एक दूसरे के प्रदेश समान रखना चाहिए दूमल ने कहा कि 22 सितंबर को कांगड़ा में यूबा मोर्चा की हुंकार रैली का आयोजन होगा जिसमें रास्टी अध्यक्ष अमिस्ता सिर्कत करेंगे रैली में परदेश भर मोर्चा एक हुंकार रैली कांगड़ा के मैदान में कर रही है जिसको रास्टी अध्यक्ष रहमित शाजी संबोदित करेंगे और प्रदेश वर्से जिस तरह कर लोगों का जोश है और जैसे यूबा आ रहे हैं हमें लगता है एक लाग से ज्यादा यूबा उस रैली में भ केंद्री उर्जा मंत्राले के सहयोग से हिमांचल में सोलर लाइट और कूड़ादान का जोड़ा बनाकर बांटने का डिने लिया गया है इसी कड़ी में हमीरपूर में पूर मख्यमंत्री प्रफेसर प्रेम कुमार धुमले सर्केट हाउस में कारिक्रम का शुभरम किया जि केंद्री उर्जा मंत्राले के अंडर जो पब्लिक सेक्टर अंडर्टेकिंग्स है उनकी कार्पूरेट सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी सी एसार की तहत हिमाचल में सोलर लाइट और डस्ट विन्स दो दो डस्ट विन्स का जोड़ा बनाकर बांटने का निरने लिया गया है निवेदन था कि इसका शुबारम आज कर दिया जाए ताके वो फिर जहां जहां उनको लगानी है लाइट सो लाइट लगा सके और जहां जहां में शक्तर डस्ट विन्स की होगी वहां डस्ट विन्स भी लग जाए यह उसी का शुबारम था